कुछ स्वादिश्टे बनाना तो प्लेरेस्पीस.ड़कॉम पे जरूर है आना सुन्दरपुर नाम के गाउं में रहीम नाम का आदमी अपनी मुर्गियों का धंदा करता था उसके पास बहुत सारी मुर्गियां थी और वो उन मुर्गियों का अच्छी तरह से देख भाल करता उसके साथ उसके माता पिता रहा करते थे वो अपने खेत में बहुत सारी मुर्गियां रख कर उनको संभालता था और वो हमेशा मुर्गियां बेचा करता था वो हमेशा सोचता था मैं मेरी मुर्गियों का वजन कैसे बढ़ाऊं? मगर उसकी मुर्गियों का वजन उतना ही रहता वो उन्हें बहुत अच्छा खाना खिलाता था मगर उनका वजन दो या तीन किलो से उपर नहीं जाता अब रहीम जब भी बेचने जाता था वो कुछ ना कुछ करके उनका वजन बढ़ाता जैसे कि उनके गले में चेन डाला करता जिससे उनका वजन बढ़ जाए और तो और ऐसे बहुत तरीके आजमाता था जिससे वो ज़ादा वजन दिखा कर मुर्गियां बेचे ऐसे वो बहुत से लोगों को और चिकन शॉप वालों को लूटता था कभी कभी शॉप वालों से थोड़ी बहुत नोग जोग हो जाया करती थी मगर वो अपनी बात लोगों को इस तरह से बताता था कि लोग उस पर विश्वास कर लेते थे और उसकी मुर्गी ज्यादा दाम में खरीद लेते थे अब ऐसे ही बहुत दिन बीच जाते हैं रहीम सोच में डूबा रहता है कि मेरी मुर्गियों का वजन कैसे बढ़ाऊं मगर उसे कोई उपाय नहीं सूचता अब एक दिन वो गाउं से जा रहा था वहाँ एक आदमी आयरुवेदिक जड़ी बूटिया लेकर दुकान में बेच रहा था दवाई ले लो ये दवाई बहुत ही गुणकारी है पतले को मोटा और मोटे को पतला बना देती है इस दवाई से बहुत सारे रोग नश्ठ हो जाते हैं आओ आओ दवाई ले लो और तंदरुस्त हो जाओ ये सब रहीम सुन लेता है और वो मनही मन सोचता है मैं मेरी मुर्गियों के लिए क्यो ना इनसे दवाई मांगू मेरे तो भागी खुल जाएंगे अगर इसकी दवाई असर कर गई ऐसा कहकर रहीम उस जड़ी बूटी बेचने वाले आदमी के पास चला जाता है अरे भाई ये जड़ी बूटियां सिर्फ इंसानों के लिए हैं या जानवरों के लिए भी है अरे भाई तुम तुम्हारी समस्या बताओ हर समस्या का समधान है हमारे पास मैं मेरी मुर्गियों का वजन बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मुझे मेरी मुर्गियों के लिए कुछ दवाई दे दो हाँ है बेटा दवाई मगर बहुत महंगी है अच्छा तो दे दो मुझे मेरी मुर्गियों के लिए दवाई और ये लो 5,000 रुपए अब जड़ी बूटी वाला आदमी रहीम से 5,000 रुपए लेकर उसको वो दवाई दे देता है और उसे बताता है भाई ये दवाई थोड़ी थोड़ी मात्रा में मुर्गियों को खिलाना नहीं तो मुर्गी ज़्यादा बड़ी हो जाएंगी समझे हाँ मैं याद रखूंगा ऐसा कहकर रहीम वो दवाई लेकर वहाँ से चला जाता है और घर आकर वो दवाई लेकर अपनी मुर्गियों के खाने में थोड़ी थोड़ी मात्रा में हर रोज मिलाता है वो मिलाने के बाद उसकी मुर्गियां तीन किलो से एकदम चार किलो की हो जाती है और एक हफटे में बहुत बड़ी बन जाती है ये सब देखकर रहीम बहुत खुश हो जाता है और वो अपनी मुर्गियां बहुत ज़ादा दाम में बेचता है चिकन वाला दुकानदार रहीम से कहता है अरे भाई, आज कल तुम्हारी मुर्गियों का वजन बहुत ही ज़ादा आ रहा है क्या खिला रहे हो भाई अरे भाई, कुछ भी नहीं खिला रहा हूँ जो हर रोज खाती है, वही वो मुर्गी खा रही है अच्छा जाने दो, मुझे क्या, मुझे तो मुर्गियों से मतलब है अच्छा, कितने दो गेजरा बताना इस मुर्गी के इसका ज्यादा से ज्यादा पंदरा सो रुपय दूँगा अच्छा ठीक है, ये लो मुर्गी और वो पैसे दे दो मुझे बहुत सारे काम है ऐसा कहकर रहीम वो पैसे लेकर वहां से चला जाता है और वहां से जाने के बाद उसके मन में एक विचार आता है अगर मैं रही हुई सारी दवाई एक ही मुर्गी को खिलाऊं तो वो कितनी बड़ी बन जाएगी और मेरे पास उसको खरीदने वालों की लाइन लग जाएगी ऐसा मन में सोच कर वो घर चला जाता है और एक मुर्गी की खाद में इतनी सारी दवाई मिला देता है और उसको खिलाता है वो मुर्गी शाम को खाद खा लेती है और सुभह में वो मुर्गी बहुत ही बड़ी बन जाती है उसे देखकर रहीम भी एक मिनिट के लिए डर जाता है मगर फिर से उस मुर्गी को देखता है तो उसे पता चलता है कि ये तो उसी की मुर्गी है जो कि कल खाद खाई थी ये स तब देख कर रहीम सोचता है अरे वाह मेरी मुर्गी इतनी बड़ी हो गई अब मैं इसे बेचूंगा और इसके धीर सारे पैसे लूँगा ऐसा सोच कर वो उस मुर्गी को गाउं के चिकन वाले के दुकान पर लेकर जाता है और उससे कहता है भाई साहब ये लो बड़ी मुर उजे नहीं चाहिए अरे क्या भाई साहब इतनी बड़ी मुर्गी से डर गए ऐसा कहकर रहीम उस मुर्गी को वहां से लेकर चला जाता है और दूसरी शॉप वाला दुकान दार उससे पूछता है अरे भाई ये इतनी बड़ी मुर्गी कहां से लेकर आए ये स्पेशल कोई नहीं लेकर जाता मैं इसे नहीं खरीच सकता अगर धंदा होता तो खरीच लेता अच्छा ठीक है मैं चलता हूँ ऐसा कहकर रहीम अपनी बड़ी मुर्गी के साथ गाउं के सारे चिकन दुकान पर जाकर आता है मगर उसकी बड़ी मुर्गी कोई नहीं लेना चाहता औ और इसी वजह से वो उसे दो दिन घर पर रखता है। उस मुर्गी की भूक तो बहुत बढ़ गई थी। वो सारी मुर्गियों का खाना खा लेती थी। और अगर उसका पेट नहीं भरा, तो गाउं में जाकर अपना खाना खा लेती थी। मगर इतनी बड़ी मुर्गी देख कर लोग भी डर जाते थे। रहीम से नुकसान भरवा कर ले जाते थे। ऐसे साथ दिन बीच जाते हैं। अब ये मुर्गी तो मुझे मार डालेगी। और अगर इसने नहीं मारा तो लोग आकर मुझे मारेंगे। ऐसा कहकर रहीम उस मुर्गी को लेकर जड़ी बूटी वाले बाबा के पास चला जाता है आओ बेटे, ये इतनी बड़ी मुर्गी कैसे बन गई? इसको क्या तुमने ज़्यादा मातरा में दवा खिला दी? हाँ बाबा, मुझे अब इसको छोटा करना है, जिससे मैं इसे बेचू और इससे मुझे चुटकारा मिल सके अच्छा विचार है, तुम अब इस मुर्गी को छोटा करना चाहते हो तो तुम्हें फिर से पांच हजार रुपे देने होंगे जी ले लीजिए, पर इसको छोटा कर दीजिए अब रहीम वो जड़ी बुटी वाले आदमी से दवाई ले लेता है और उससे जड़ी बुटी वाला आदमी कहता है अब इस दवाई को थोड़ी ही मात्रा में डालना जिससे ये मुर्गी का वज़न कम हो जाएगा और मुर्गी पहले जैसी छोटी हो जाएगी जी बाबा, अब ऐसा ही करूँगा अब रहीम हर रोज मुर्गी को खाद में ये दवाई मिला कर देने लगा और वो मुर्गी अब पहले जैसी छोटी हो गई थी अब रहीम को समझ में आ गया कि जिन्दगी में लालच नहीं करना चाहिए लालच की वज़े से रहीम अपना खुद का नुकसान कर बैठा खास करके वो बिरियानी और बिरियानी के सारे प्रकार बहुत अच्छे से बनाता था राजू के हाथों में जैसे जादू ही था सभी लोगों को राजू के हाथ की बनाई बिरियानी बहुत पसंद थी उस होटल का मालिक चंदन बहुत ही लालची और शातिर था वो अपनी मीठी मीठी बातों से दूसरों को फसाता और पैसे एटता था उसका होटल अब बहुत अच्छी तरह से चलने लगा था इसकी वज़े से चंदन राजु पर बहुत खुश था ग्राहकों की जादा बिर्यानी की मांग देखकर चंदन राजु को जादा बिर्यानी बनवाने को बोलता और राजु से बहुत जादा काम करवाता था एक दिन राजु को बहुत तेज बुखार आया और उसके पास खुद का इलाज करने के लिए भी पैसे नहीं थे सुनो, तुम होटल जाकर सेड़ जी से कुछ पैसे मांग कर लाओ बाद में वो मेरी तंख्वा से काट लेंगे ठीक है नमस्ति सेड़ जी, मेरी पती के तब्यद बहुत खराब है मुझे पैसों की जरूरत है मुझे कुछ पैसे दी दीजिए वो आने की बाद लोटा देंगे बाबी जी आपको तो पता ही है कि आज कल धंदा कैसे चल रहा है ये राजु जब तक काम पर नहीं आएगा तब तक तो मेरा नुकसान ही है ना ठीक है, अब आप आ ही गई हो तो ये सो रूपे लेकर किसी अच्छे हस्पताल में उसका इलाज करवाईए, जाइए पत्नी वो सो रूपे लेकर चली जाती है, और सोनार के दुकान पर जाकर अपने जेवर बेचके अपने पती का अच्छे से इलाज करवाती है जब राजू ठीक हो जाता है तो वो अपनी पत्नी के जेवर ना देखके उसे प्रश्न करता है पत्नी जो सब हुआ वो उससे बता देती है और रोने लगती है उस दिन राजू होटल जाता है आज से तुम्हारा यहा कोई काम नहीं है मैं तुम्हारे बरों से 15 दिन अपना होटल बन नहीं रख सकता मैंने तुम्हारे बदले में कोई और ले लिया है अब मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं राजू वहाँ से उदास मन से चला जाता है और घर में आकर मायूस होकर बैठता है क्या हुआ आपको आये हो तब से मायूस हो कुछ बोलोगे अरे जरा चूप भी रहो यहां मेरी नौकरी चली गई है और तुम मायूस होने की बात कर रही हो क्या आपको उन सेर्जी ने निकाल दिया अब इतनी महनत करते थे उसके बावजोद उन ने निकाल दिया हाँ, अब मेरे पास तो पैसे भी नहीं है क्या करू और यहाँ पर जल्दी नौकरी भी नहीं मिलेगी मेरे मन में एक अच्छी कलपना आई है अगर हम बिर्यानी बना कर बेचेंगे तो हमारी बिर्यानी सब को पसंद आएगी और आपको नुकरी करने की भी चिंता नहीं होगी वैसे भी आपके हाथों का स्वाथ तो लोगों को पता ही है सब बाते सही है भाग्यवान लेकिन पैसे कहा से लाएंगे पत्नी ने अपने बचाए हुए पैसे निकाले और राजू से बोली ये रीजिये अब तो कोई चिंता नहीं है न इससे हमारा काम हो जाएगा पत्नी की ये कलपना राजू को पसंद आती है वो एक ठेला किराय पर लेता है और पहले दिन एक बरतन भरके बिर्यानी बनाता है बाजार में एक जगा ठेला लगा कर वो बिर्यानी बेचने बैठता है उसके बिर्यानी की सुगंद इतनी अच्छी आती है कि सब लोग उसकी बिर्यानी खरीदने के लिए दोड़ पड़ते है उसकी पूरी बिर्यानी जल्द ही खतम हो जाती है और राजु घर खुशी-खुशी लोड़ जाता है अगले दिन से राजु थोड़ी जादा बिर्यानी बनाता है और अपनी बिर्यानी बेच के धीरे-धीरे उसे अच्छे दाम भी मिलने लगते है कुश दिनों बाद वो अपना खुद का ठेला खरीद लेता है देखते ही देखते राजु का बिजनेस बहुत अच्छी तरह से चलने लगता है ये बाद चंदन को जब पता चलती है तब चंदन उसके ठेले पर आता है अरे राजु कैसे हो? मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हें अपने होटल में फिर से नोकरी पर रख लूँ क्या विचार है तुम्हारा? धन्यवाद सेट जी लेकिन मुझे अब आपके यहां काम नहीं करना मेरा ये छोटा सा ठेला ही मेरे लिए अच्छा है कम से कम इजज़त तो मिलती है चंदन को जो समझना था वो समझ गया और वहाँ से चला गया जब राजू उसके होटल में काम किया करता था तब उसका होटल बहुत अच्छे से चलता था लेकिन अब राजू ना होने के कारण उसका होटल पहले जैसे नहीं चल रहा था अपनी लालच की वज़े से उसका बहुत नुकसान हुआ था इस तरफ अब राजू एक बड़े होटल का मालिक बन गया था अब उसके पास सब कुछ था और वो गरीब लोगों की मदद भी करने लगा था राजू अपने गाव में बिरियानी वाला राजू इस नाम से बहुत प्रसिद्ध हो गया तो दोस्तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें खुद के स्वार्थ के लिए दूसरों का शोशन नहीं करना चाहिए कुछ साल पहले रामपूर में हरिया अपने परिवार के साथ रहता था वो अपना छोटा खेद बो के परिवार की परवरिश किया गरता था उसका छोटा भाई कृष्णा खेती के काम में उसकी कोई मदद नहीं करता लेकिन कृष्णा एक बहुत ही अच्छा कारपेंटर था कृष्णा कृष्णा उठो भाई सूरत सर पे आया है कुछ कामवाम नहीं करना तुम्हें भाया स्कूल शुरू होने में अभी एक मेहना बाकी है क्यू परेशान कर रहे हो सोने दो ना मुखिया जी सुबा आके गए है वो स्कूल के बेंचेस का काम कब तक होगा पूछ रहे थे कह देना हो जाएगा अभी बहुत टाइम है ये कहके क्रिशना फिर मुँपे चद्दर ओड के सो जाता है हरिया को समझ नहीं आ रहा आखिर इसे कैसे समझाए इसी विचार में हरिया अपने खेद की तरफ निकल पड़ता है जब वो गाव की नुकड़ पे पहुचता है तब अरे भाई सुना है मुखिया जी दूसरे गाव से मिस्त्री बुला रहे है वो तो होने ही वाला था क्रिशना के भरोसे बैठेंगे तो हो गया सत्यानाश हाँ और नहीं तो क्या हरिया भाईया की विश्वासनियता की वज़े से मुखिया जी ने ये इतना अच्छा काम उस आलसी क्रिशना को दिया है गाव वालों की बाते सुनकर हरिया परेशान हो जाता है क्यूकि क्रिशना की गैर जिम्मेदारी की वज़े से अच्छा खासा पैसे देने वाला काम खोने के लक्षन नजर आते है क्या करू इस लड़के का समझ नहीं आता भगवान ने हुनर तो दिया है लेकिन इसका ये आलसी पन हरिया ठका हरा रात को घर लोटता है उसकी बीवी उसे खाना परोस्ती है बीवी से पता चलता है कि क्रिशना दोपहर तीन बज़े उठा और बिना नहाए धोए दोस्तों से मिलने बाहर चला गया है अच्छा? यानि आज भी स्कूल नहीं गया इतना काम पड़ा है लेकिन इस लड़के के दिमाग में भूसा भरा है और अज जाते समय रात के भूजन में केरी का आचर बनाने के लिए बोल की गये है बीवी की बाते सुनते ही हरीया के दिमाग में एक कलपन आती है वो बीवी से निम्बू मांग के लेता है और बाहर आंगन में जाके बैठ जाता है भावी जल्दी खाना परसो बहुत भूक लगी है और हाँ कैरी का आचर भी देना कैरी का आचर बाहर आंगन में आपके भाईया बना रहे है क्रिशना बाहर आता है और हरीया को निम्बू के बीच के साथ बैठा देख चकित होता है भाईया ये निम्बू के बीच के साथ क्यों बैठे हो तुम्हारे लिए कैरी का आचर बना रहा हूँ भया आप ठीक तो है नीम्बू के बीच से आप कहरी उगाओगे हाँ क्यों नहीं उगेगी भया आप ही ने सिखाया है ना जो बोगे वही पाओगे फिर तभी मुख्या जी का आदमी वहां आता है और क्रिश्ना को बताता है कि मुख्या जी ने स्कूल के काम के लिए नए कार्पेंटर को बुलाया है अब उसे स्कूल आने की जरूरत नहीं अरे मुख्या जी ऐसे कैसे कर सकते है मेरे जैसा एक्सपर्ट कार्पेंटर उन्हें आजू बाजू के दस गाउं में नहीं मिलेगा वो आप उनसे जाके बोलिये चलता हूँ अच्छा खासा काम हाथ से जाने की वज़े से क्रिश्ना बहुत दुखी होता है क्रिश्ना अब दुखी होने से कोई फाइदा नहीं है जो जैसा बोता है वैसा ही फल पाता है तुमने अपने आलसी सभाव के कारण इतना अच्छा पैसे कमाने का मौका खो दिया है भाया मुझे माफ कर दीजिये आगे से ऐसा कभी नहीं होगा ठीक है क्रिश्ना देर से आए दुरुस्त आए आगे से खयाल रखना तो इस प्रकार देर से ही सही क्रिश्ना की आखे खुल जाती है और वो आगे से खूब मेहनत करने का वादा हरिया को देता है पवन एक मेकैनिक था जिसका गाव में एक गैरेश था गाव के सभी लोग पवन के पास ही गाडिया बनाने आते थे पवन पढ़ा लिखा नहीं था बेटा मनिश स्कूल जाओ स्कूल का समय हो गया है पवन अक्सर अपने बेटे मनिश को स्कूल जाने और पढ़ने लिखने के लिए कहा करता था लेकिन मनिश पढ़ाई लिखाई में कमजोर था मनिश बोलो चार पंचे कितना वो मास्टर जी सोला वाँ चार पंचे सोला बहुत अच्छे अब हाथ आगे करो मास्टर जी मनिश को छड़ी से मारा करते थे अक्सर मनिश सालाना परिक्षा में फेल हो जाता था और फिर पवन उसे बैट कर समझाता था बेटा देखो मैं तो पढ़ नहीं पाया क्यूंकि मेरे घर की हालत खराब थी लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम पढ़ो लिखो बहुत बड़े आदमी बनो और अपनी खुद की आलिशान गाड़ी में घुमो पापा मैं बहुत मेहनद करता हूँ लेकिन मुझसे नहीं हो पाता बेटा और मेहनद करो साल बीते और मनिश उसी तरह परिक्षा में फेल होता गया अब पवन ने मनिश से उमीद ही छोड़ दी थी कि वो कभी पढ़ पाएगा बेटा मनिश कल से गयर जाया करो कम से कम कुछ काम तो सीखलो और अगले दिन से पवन अपने बेटे मनिश को गाड़िया बनाना सिखाने लगा मनिश को भी गाड़िया बनाने का काम बहुत पसंद था कुछ वर्ष बाद मनिश पवन से भी होशयार मेकैनिक बन गया और पवन बुढ़ापे के कारण बीमार हो गया मेरी बड़ी खोहिश थी कि तुम पढ़ो लिखो बहुत बड़े इंसान बनो और अपनी खुद की हालीशान काड़ी में गूमो अब मैं पढ़ नहीं पाया तो क्या करे लेकिन गाड़ी में जरूर घुमाऊंगा आपको और वो भी खुद की गाड़ी में उस दिन मनिश ने ठान लिया कि वो अपने पापा की इच्छा पूरी करेगा और खुद ही अपने लिए एक कार बनाएगा उसने पूरी लगन के साथ अपना काम शुरू किया लगबग दो साल बाद मनिश की महनत रंग लाई और उसने खुद के लिए एक शांदार कार बनाई देखो पापा, मैंने कहा था न कि मैं आपको अपनी खुद की बनाई हुई कार में घुमाऊंगा मुझे तुम पर बहुत गर्व है बेटा चलो, तुमारी इस नई कार का उदखाटन हम देवी मा के दर्शन से करते है दोनों बाप बेटे अपने लंबे सफर पर निकल पड़े कई किलोमेटर्स चलने के बाद पवन के मन में एक खयाल आया अरे बेटा मनीश, कार में परियाब डीजल तो है न हम काफी दूर आ चुके है डीजल खतम न हो जाए अरे पापा, उसकी कोई ज़रूरत नहीं हम, ऐसे कैसे, भला बिना तेल के कोई कार कैसे चलेगी हाँ पापा, चल सकती है, ये बिलकुल मुम्किन है बेटा, मेरे इतने साल का तजरूरूरा कहता है कि बिना तेल के कोई कार कभी नहीं चलेगी पापा, आपको मेरी बात पे यकिन नहीं हो रहा न रुकिये, आपको अभी यकिन दिलाता हूँ ऐसा कहकर मनीश ने तुरंद कार रोक दी वे दोनों कार से बाहर आए पवन कार की जांच करने लगा तभी उसने पाया कि कार में इंधन के लिए कोई टैंक मौजोद ही नहीं है अरे, ये कैसे संभव है इस कार में तो तेल की टंकी ही नहीं है क्यों पापा, कहा था ना मैंने इस कार में तेल की कोई जरूरत नहीं ये कार सौरूरुजा से चलती है ये बात सुनकर पवन हैरान रह जाता है उसकी आखों में खुशी के आसो आते है मनीश का पूरा बचपन उसकी आखों के सामने आ जाता है मुझे माफ कर दो बेटा, मैं गलत था तुमने एक ऐसा हविशकार किया है जो आज तक कोई पढ़ा लिखा नहीं कर सका मुझे तुम पर नास है सच में तुम्हारी ये कार कोई मामूली कार नहीं है ये एक जादूई कार है सोमना ते एक बहुत मेहनती और इमानदार किसान था खुदनपड होने के बावजूद उसने अपने इकलोते बेटे सुरेंद्र को अच्छी शिक्षा दी थी अब सुरेंद्र आगे की पढ़ाई के लिए गाउ से बहुत दुर शहर जा रहा था पिताजी, अब मैं कम से कम एक साल गाउ नहीं आ पाऊंगा आप अपना खयाल रखना तुम मेरी चिंता मत करो बेटा बस मन लगा के पढ़ाई करना अब मेरी सारी आशाय तुम ही पर है हाँ पिताजी, मैं आपको निराश नहीं करूंगा दूसरे दिन सुबह होते ही सुरेंद्र शहर चला जाता है और सोमनात अपने खेतों में काम शुरू करता है कुछ देर बाद गाव के सावकार का चेला शंकर वहा आटपकता है और सोमनात भाया, कैसे है? भगवान की कृपा है बस मेरा सुरेंद्र अफसर बन जाए तो मैं आराम ही आराम करूंगा वो तो आप अभी कर सकते हो गाव के हिरामल सावकार कब से आपकी जमीन खरीदना चाहते है वो भी दुगने दाम में नहीं शंकर, एक किसान के लिए उसकी जमीन मा के समान होती है और मा का भी कोई सावदा करता है भला अब आपकी मर्जी लेकिन इस साल बहुत भयंकर सुखा आने का अंदेशा है और अब तो सुरेंद्र भी नहीं है आपकी सहायता के लिए हम, देखते है शंकर सोमनात को जमीन बेचने के लिए राजी नहीं कर पाता और वहाँ से निकल पड़ता है हम, यह बोढ़ा बहुत जिद्धी है अब सावकार मुझ पर नाराज होंगे ऐसे ही महिनों बीच जाते है सुरेंद्र और सोमनात एक दूसरे को चिठ्थिया लिखकर अपनी खुशाली बताया करते थे सोमनात तुमारी चिठ्थी है बाई, सुरेंद्र ने भीजी डाकिया जी, जरा यह चिठ्थी पढ़के तो सुनाईए डाकिया सोमनात को सुरेंद्र की चिठ्थी पढ़के सुनाते है चलो अच्छा है, सुरेंद्र की पढ़ाय ठीक चल रही है हाँ होनहार है तुम्हारा बेटा जल्दी तुम्हारे अच्छे दिन आएंगे सोमनात हाँ इसी उमीद में दिन काट रहा हूँ बस हमेशा की तरह मेरी तरब से दो शब्द खुशेहाली के उसे लिख दीजिए हाँ क्यों नहीं अभी लिख देता हूँ जुलई खतम होके औगस्ट शुरू हुआ था लेकिन बारिश का कोई नामों निशान नहीं था सारे गाउवाले चिंतित थे अब एक ताजा खबर सरकारी मौसम जिभाग के अनुसार धेश के हर राज में औसद दस फिससी दी ही बारिश होने का अनुमान है नागरिकों से निवेदन है कि उपलब्द पाने का इस्तेमान समझदारी से करे हम लगता है इस साल फसल नहीं हो पाईगी फिर से सावकार से करजा उठाना पड़ेगा हाँ भाई जमीन भी गिरवी है उसे तो अच्छा मौका ही मिल जाएगा गरीबों को लूटने का और गाओ के अधिक्तम कुवे भी सावकार के पास ही है गिरवी सोमनाथ भी अपने घर में चिंतित बैठा है हम लगता है शंकर की बात सच होने वाली है आशाड खतम होके शिरावन शुरू हुआ है लेकिन आसमान से एक पानी की बुन ही टपकी कुवे की गहराई बढ़ा दू तो शायद पानी मिले ये सोच के सोमनाथ सीड़ी लेके अपने घर के माले पे चड़ता है और वहाँ से कूदाल और फावडी निकालता है लेकिन इसी दोरान वो पैर फिसल के गिर जाता है सोमनाथ के हाथों में और घुटनों में गंभिर चोटे आती है ये भगवान ये क्या हो गया अब मैं कुवा कैसे खोदू अनाज कैसे बोऊ घर पे आराम कर रहा सोमनाथ डाकिया की मदद से अपने बेटे सुरेंद्र को चिठ्थी लिखता है और यहाँ का सारा हाल बया कर देता है चलो भई सोमनाथ मैं निकलता हूँ तू अपना खयाल रखना डाकिया के जाने के बाद शंकर सोमनाथ के घर आता है कैसी है तबिये तब सोमनाथ भईया भगवान की कृपा है हड़ी नहीं टूटी लेकिन दर्द से बेहाल हूँ लेकिन अब तुम क्या करोगे तुम्हारा बेटा तो यहाँ आने से रहा मेरी मानो अपनी जमीन सावकार को बेज दो और शहर अपने बेटी के पास चले जाओ सुखी हो जाओगे शायद तुम ठीक कह रहे हो शंकर खुश हो के सोमनाथ के घर से बाहर निकलता है चलो आखिर ये जिद्धी बुढ़ा मान ही गया यहाँ शहर में सुरेंद्र अपनी परिक्षा की तयारी कर रहा था लेकिन वो पिताजी की चिठ्थी पढ़के सोच में पढ़ गया बेटा सुरेंद्र इस साल सूखे की वज़े से शायद फसल ना हो पाए लेकिन अगर तुम यहाँ होते तो मैं हमारा कुवा खोद के उसकी गहराई बढ़ा देता थोड़ी बहुत सबजिया बो लेता अब सब रामभरो से छोड़ रहा हूँ पिताजी काफी बिमार है उपर से ये सूखे का संकट और मैं यहाँ फस गया हूँ कुछ तो करना पड़ेगा कुछ दिन बाद डाकिया सुरेंद्र की चिठ्थी लेके आता है और सोमनात को पढ़ाता है प्रानाम पिताजी आपकी चिठ्थी मिले लेकिन आप हमारा कुवा और ज्यादा मत खो दिये क्या चिठ्थी पढ़ते ही दोनों चोक जाते है वहाँ सोमनात तुम्हारा तो भाग्य खुल गया भाई डाकिया वहाँ से निकलता है तभी रास्ते में उसे शंकर मिलता है क्यो डाकिया जी क्या खबर लाखों में एक खबर है भाई क्या बात कर रहे हो दरा हमें भी बताओ भाई डाकिया शंकर को सोमनात के कुवे के बारे में बताता है और वो सुनके शंकर की आखे फैल जाती है उसी राज शंकर फावडा और कुदाल लेके चुपके से सोमनात के खेत में आता है और उसका कुवा खोदने लगता है ये गुप्त धन अगर मुझे मिल गया तो मैं खुद ही सावकार बन जाओंगा बहुत देर तक कुवा खोदने के बाद भी शंकर के हाथों कुछ नहीं लगता और वो परेशान हो जाता है ये क्या लगबग दस हाद गहरा खोदा है कुवा फिर भी कुछ नहीं दिख रहा अब तो सुर्योदे भी होने को है किसी ने मुझे यहाँ देख लिया तो लेने के देने पड़ जाएंगे सुभा सोमनात लंगरते हुए कुदाल लेके खेट पहुचता है कुछ तो करना होगा कुवा खोदने की थोड़ी-थोड़ी कोशिश करता हो सुमनात जैसे ही कुवे के पास आता है वो दंग रह जाता है अरे ये क्या? ये किसने खोदा? खोदा हुआ कुवा पानी से भरा देख सुमनात खुश हो गया लेकिन तभी उसे सुरेंद्र की बताई बात याद आई ये क्या हो गया? सुरेंद्र ने तो मुझे कुवा खोदने से मना किया था उसी दिन सुमना डाकिये के द्वारा सुरेंद्र को चिठ्ठी लिखके यहा की हकिकत बया करता है और अब आगे क्या करना है पूछ लेता है बेटा यहाँ चमतकार हो गया है तुमने मुझे कुवा खोदने से मना किया था लेकिन एक रात किसी ने हमारा कुवा काफी गहराई तक खोद दिया और अब कुवा पानी से भर गया है अब मैं क्या करू? हाँ हाँ मुझे पता था पिता जी गाव में एक कान की खबर दुसरे कान तक पहुचने में देर नहीं लगती सुरेंद्र तुरंट सोमनात को जवाब लिखता है पिता जी अब आप मन चाही सबजिया बोईए इतनी दूर से मैं आपके लिए बस इतना ही कर सकता था सुना तुमने तुम्हारे बेटे ने क्या लिखा है? मन चाही सबजिया बोई वा भाईवा उधर शहर में बैटके यहां बापके लिए कुवा खुदवाया वो भी मुफ्त? बेटा हो तो ऐसा बेटा सुना जाए